सभी भाइयों को राम राम, जय हिंद दोस्तों। Knowledge of Defence चैनल के अंदर आपका हार्दिक स्वागत है। दोस्तों, आपके लिए जीके और जीएस क्वेश्चंस की इम्पोर्टेंट वीडियो है। सभी जो क्वेश्चन हैं, सभी क्वेश्चन आर्मी जीडी के अंदर, क्लर्क के अंदर, ट्रेडमैन के अंदर, नर्सिंग स्टैंड के अंदर आते रहते हैं। बार बार आने वाले क्वेश्चन हैं दोस्तों, तो इसलिए ये वीडियो जो है आपके लिए बहुत ही इम्पोर्टेंट है। सारी वीडियो को ध्यान से सुनना है, आपको लास्ट तक वीडियो पे बना रहना है। तो दोस्तों, आपके लिए क्वेश्चन नंबर एक जो है वो अगुलहास धारा किस महासागर में बहती है? तो दोस्तों, अगुलहास धारा जो है वो हिंद महासागर में बहती है और ये क्वेश्चन इंपॉर्टेंट है। क्वेश्चन नंबर दो है दोस्तों, भारत भारतीयों के लिए है, यह नारा किस संस्था ने दिया था? भारत भारतीयों के लिए है, यह नारा किस संस्था ने दिया था? तो यह नारा जो है वो आर्य समाज ने दिया था दोस्तों। वेरी वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, याद रखना है आपको, एग्जाम में छपेगा दोस्तों। क्वेश्चन नंबर तीन है आपके लिए दोस्तों, अठारह सौ सत्तावन की क्रांति के समय भारत का जो गवर्नर जनरल था वो कौन था? और ये क्वेश्चन जो है वो 2018 के अंदर जीडी के अंदर आया हुआ क्वेश्चन है दोस्तों, इसलिए आपको याद रखना है। अठारह सौ सत्तावन की क्रांति के समय जो गवर्नर जनरल थे वो लॉर्ड कैनिंग थे। कौन थे? Lord Canning. Next question है आपके लिए दोस्तों, विंध्याचल और सतपुड़ा जो पहाड़ियां हैं वो के बीच से होकर बहने वाली नदी का नाम आपको बताना है। हिमाचल, विंध्याचल और सतपुड़ा पहाड़ियों के बीच होकर बहने वाली नदी जो है वो नर्मदा नदी है दोस्तों। वेरी वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। क्वेश्चन नंबर पांच है दोस्तों, इन्वेस्टर प्रोटेक्शन फंड किस संस्था द्वारा स्थापित किया गया है? तो ये सेबी द्वारा जो है वो स्थापित किया गया है दोस्तों। क्वेश्चन नंबर छह है दोस्तों, सबसे बड़ा ग्रह है। एसएससी जीडी के अंदर आया हुआ क्वेश्चन है, एसएससी जीडी में आया है और आर्मी जीडी के अंदर भी आया हुआ क्वेश्चन है दोस्तों। तो क्वेश्चन वेरी वेरी इंपॉर्टेंट है। बृहस्पति जो ग्रह है वो सबसे बड़ा ग्रह है दोस्तों। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपके लिए क्वेश्चन नंबर सात, धनराज पिल्ले का संबंध किस खेल से है दोस्तों? तो धनराज पिल्ले का संबंध जो रहा है दोस्तों वो हॉकी से रहा है और हॉकी के अच्छे खिलाड़ी हैं। अगर हॉकी का जादूगर अगर आपको पूछ लिया जाता है, हॉकी के जादूगर, हॉकी के जादूगर अगर आपको पूछ लिया जाता है तो दोस्तों मेजर ध्यानचंद का नाम याद रखना है आपको। क्या याद नाम रखना है? मेजर ध्यानचंद। मेजर ध्यानचंद का नाम याद रखना दोस्तों, मेजर ध्यानचंद को हॉकी का जादूगर कहा जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपके लिए, सात नंबर जो क्वेश्चन है, गांधी फिल्म में गांधी की भूमिका किसने निभाई थी दोस्तों? गांधी फिल्म में गांधी की भूमिका किसने निभाई थी? इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। बेन किंग्सले ने गांधी पिक्चर के अंदर, गांधी फिल्म के अंदर गांधी की भूमिका निभाई थी दोस्तों। क्वेश्चन नंबर नौ जो रहेगा आपके लिए, चौथ नामक कर किसके द्वारा लगाया जाता था, किसके द्वारा लगाया गया था? तो दोस्तों चौथ नामक कर जो है वो मराठों के द्वारा लगाया गया था। क्वेश्चन नंबर दस आपके लिए, भारत में अंग्रेजी शिक्षा की शुरुआत किसने की थी दोस्तों? तो भारत में अंग्रेजी शिक्षा की जो शुरुआत करने वाले व्यक्ति थे वो लॉर्ड मेकाले थे दोस्तों। कौन थे अंग्रेजी शिक्षा की शुरुआत करने वाले? Lord Macaulay. क्वेश्चन नंबर ग्यारह है दोस्तों, भूदान आंदोलन किसने शुरू किया था? तो वेरी वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है दोस्तों, विनोबा भावे द्वारा भूदान आंदोलन चलाया गया था। और ये क्वेश्चन जो है वो जिड्डी के अंदर, क्लर्क के अंदर और नर्सिंग स्टैंड के अंदर, तीनों में बार बार छपा हुआ क्वेश्चन है। 2012 के अंदर आया है, 2014 के अंदर आया है, 2018 के अंदर आया है दोस्तों। तो आप देख सकते हो क्वेश्चन आप कितना इंपॉर्टेंट है। क्वेश्चन नंबर 12 जो है वो पहले ही मैंने हाईलाइट कर रखा है दोस्तों। फ्लाइंग सिख के नाम से किसे जाना जाता है? तो फ्लाइंग सिख के नाम से दोस्तों मिल्खा सिंह को जाना जाता है। क्वेश्चन बार बार छपेगा और छपता रहेगा, इसलिए आपको भूलना नहीं है, याद रखना है। क्वेश्चन नंबर तेरह है दोस्तों, गुरुत्वाकर्षण की खोज किसने की थी? तो गुरुत्वाकर्षण की खोज जो है दोस्तों न्यूटन ने की थी। और ये क्वेश्चन 10 सितंबर 2023 को जो रिलेशन भर्ती हुई थी उसके अंदर 10 सितंबर 2023 को आया हुआ क्वेश्चन है और आपको याद रखना है दोस्तों। नेक्स्ट क्वेश्चन है, राष्ट्रीय रक्षा अकादमी कहाँ पर स्थित है? तो राष्ट्रीय रक्षा अकादमी देहरादून में है, जिसको हम I M A बोल देते हैं, इंडियन मिलिट्री जो अकादमी है, ठीक है, देहरादून के अंदर है I am में, ठीक है दोस्तों, इसको भी आपको याद रखना है।
नोबेल पुरस्कार प्राप्त करने वाला भारतीय द्वितीय व्यक्ति कौन था? तो नोबेल पुरस्कार प्राप्त करने वाला भारतीय द्वितीय व्यक्ति जो था वो सीवी रमन था दोस्तों। और सीवी रमन को जो नोबेल पुरस्कार मिला था 1930 में मिला था और भौतिकी के क्षेत्र में मिला था दोस्तों, भौतिकी में इनको मिला था, ठीक है, आपको याद रखना है। अगर प्रथम नोबेल पुरस्कार विजेता अगर आपको पूछ लिया जाता है तो दोस्तों प्रथम नोबेल पुरस्कार विजेता जो थे वो रविंद्रनाथ टैगोर थे। कौन थे? रविंद्रनाथ टैगोर। याद रखना दोस्तों, भूल मत जाना, दोनों क्वेश्चनों में से क्वेश्चन छपते रहते हैं। रविंद्रनाथ टैगोर को मिला था और रविंद्रनाथ जो टैगोर हैं इनको 1913 में मिला था। 1913 में इनको नोबेल पुरस्कार मिला था। प्रथम भारतीय नोबेल पुरस्कार विजेता प्राप्त करने वाले व्यक्ति थे रविंद्रनाथ टैगोर। और 1910 के अंदर दोस्तों याद रखना, 1910 में इन्होंने गीतांजलि लिखी थी। क्या लिखी थी? गीतांजलि। कब लिखी? 1910 में। गीतांजलि महाकाव्य पर इनको मिला था और नोबेल पुरस्कार इनको 1913 में मिला। 1910 में इन्होंने गीतांजलि पुस्तक लिखी तो प्रथम भारतीय बन गए रविंद्रनाथ टैगोर, जिनको गुरुदेव के नाम से भी जाना जाता है। गुरुदेव के नाम से जाना जाता है रविंद्रनाथ टैगोर को। इनको गुरुदेव की जो उपाधि थी दोस्तों वो गांधी जी ने दी थी। रविंद्रनाथ टैगोर को गुरुदेव की उपाधि देने वाला व्यक्ति जो था वो गांधी जी थे। तो यहाँ पे जो सारे फैक्ट जो थे नोबेल पुरस्कार से संबंधित वो मैंने क्लियर कर दिए हैं। हर क्वेश्चन को आपको याद रखना होगा। इनमें से एक एक करके कोई ना कोई क्वेश्चन हर एग्जाम के अंदर army GD, clerk, nursing stand and tradesman के अंदर टपकता रहता है दोस्तों, इसलिए सारे क्वेश्चन इंपॉर्टेंट हैं। क्वेश्चन नंबर 16 जो है आपके लिए, पृथ्वी के नजदीक वायुमंडल की सबसे निचली परत जो है वो दोस्तों क्या है बताना है आपको, तो वो है क्षोभ मंडल है जो दोस्तों। क्वेश्चन नंबर 17 है आपके लिए दोस्तों, भारतीय सेना में विजयंत नाम है, तो विजयंत नाम का एक टंक है दोस्तों, विजयंत नाम से भारतीय सेना में एक टंक है जिसका नाम विजयंत है। क्वेश्चन नंबर 18 है दोस्तों आपके लिए, वो है चीनी यात्री फहान जो है वो किसके शासनकाल में भारत आए थे? तो विक्रमादित्य के शासनकाल में चीनी यात्री फहान जो है वो आया था दोस्तों। क्वेश्चन नंबर 19 आपके लिए है, भारत का कौन सा राज्य चाय उत्पादक के लिए जाना जाता है दोस्तों? तो चाय उत्पादक के लिए जाने जाने वाला राज्य जो है वो असम या आसाम है दोस्तों। और अगर फेमस चाय पूछ ली जाती है कि सबसे फेमस चाय जो है वो कहाँ की है, तो दोस्तों बंगाल के दार्जिलिंग की है। बंगाल की कहाँ की है? दार्जिलिंग की है। तो याद रखना बंगाल का दार्जिलिंग जो है वो फेमस चाय के लिए भी प्रसिद्ध है। नेक्स्ट क्वेश्चन जो है ट्वेंटी नंबर क्वेश्चन है दोस्तों, बांग्लादेश की मुद्रा क्या है? 2016 के अंदर आया हुआ क्वेश्चन है, जिड्डी के अंदर आया था। और बांग्लादेश की जो मुद्रा है वो दोस्तों टका है। याद रखना, टका जो है वो बांग्लादेश की मुद्रा का नाम है दोस्तों। क्वेश्चन नंबर 21 है, प्रसिद्ध नाटक शकुंतला किसने लिखी थी? तो प्रसिद्ध नाटक शकुंतला जो है वो महाकवि कालिदास ने लिखी थी और महाकवि कालिदास जो हैं वो संस्कृत के फेमस कवि थे। याद रखना दोस्तों, महाकवि कालिदास संस्कृत के फेमस कवि थे और इन्होंने एक रचना और की थी, इन्होंने मेघदूत की भी रचना की थी और मेघदूत भी इनका पूछ लिया जाता है। तो याद रखना है, अगर शकुंतलम नाटक पूछा जाता है या मेघदूत पूछा जाता है तो दोस्तों महाकवि कालिदास द्वारा रचित हैं दोनों ही। क्वेश्चन नंबर 22 वेरी वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, बक्सर का युद्ध कब हुआ था दोस्तों? तो बक्सर का जो युद्ध है वो सत्रह में हुआ था। ईस्ट इंडिया कंपनी के जो हेक्टर मुनरो थे उनके मध्य और मुगल तथा नवाबों के बीच लड़ा गया था, जिसमें बंगाल के नवाब मीर कासिम थे, अवध के नवाब जो थे वो साजुदौला है आए, साजू सादुदौला साजुदौला साजुदौला थे। और मुगल बादशाह मुगल बादशाह कौन था? आलमदित्य। आलमदित्य जो था, आलमदित्य की संयुक्त सेना के मध्य और अंग्रेजों की सेना के मध्य लड़ा गया था दोस्तों। और ये युद्ध जो है वो इम्पोर्टेंट युद्ध था। पानीपत का द्वितीय युद्ध कब लड़ा गया था? पानीपत का द्वितीय युद्ध दोस्तों 1556 में लड़ा गया था और ये युद्ध जो था वो अकबर और हेमू के मध्य लड़ा गया था। किसके मध्य? अकबर और हेमू के। कौन सा युद्ध? पानीपत का द्वितीय युद्ध। और जीत यहाँ पे मैंने निशान लगा दिया है, अकबर की हुई थी दोस्तों। पानीपत का जो प्रथम युद्ध है वो दोस्तों पानीपत का प्रथम युद्ध 1526 में होता है और ये इब्राहिम लोदी और बाबर के मध्य होता है। इब्राहिम लोदी वर्सेज बाबर। और जीत यहाँ पे दोस्तों मैं निशान लगा देता हूँ बाबर की होती है। पानीपत का तृतीय युद्ध जो है दोस्तों वो 1761 में होता है। तृतीय युद्ध जो है वो 1761 में होता है और इसके अंदर मराठों और अहमद शाह अब्दाली के मध्य होता है। मराठों और अहमद शाह अहमद शाह अब्दाली के मध्य होता है।
मराठों और अहमद शाह अब्दाली के मध्य होता है और जो जीत है वो अहमद शाह अब्दाली की होती है यहाँ पे। तो पानीपत के तीनों युद्ध जो हैं वो वेरी वेरी इंपॉर्टेंट हैं। तीनों युद्धों में से बार बार कोई ना कोई युद्ध आपके आता रहता है एग्जाम के अंदर, तो तीनों ही युद्ध जो हैं आपको दोस्तों यहाँ पे याद रखने होंगे। क्वेश्चन नंबर 24 जो है दोस्तों, हल्दी घाटी का युद्ध कब हुआ था? तो हल्दी घाटी का युद्ध पंद्रह में हुआ था, लेकिन करेक्ट डेट आपको याद रखना होगा 18 जून पंद्रह को हुआ था दोस्तों, याद रखना। और ये जो युद्ध है वो हल्दी घाटी के ऐतिहासिक मैदान में हुआ था और इस युद्ध के अंदर अकबर का सेनापति था। कौन? अकबर का सेनापति, अकबर का सेनापति मान सिंह। अकबर का सेनापति था मान सिंह प्लस वर्सेज किसके मध्य हुआ था? मान सिंह और महाराणा प्रताप, महाराणा प्रताप के मध्य हुआ था। और मुगलों को जो है वो जीत वैधानिक तौर पे नहीं प्राप्त हुई थी, क्योंकि जो है अकबर जो है वो इसको स्वाधीनता स्वीकार करवाना चाहते थे महाराणा प्रताप को, लेकिन उस मकसद में ये पूर्ण रूप से कामयाब नहीं हो पाए दोस्तों। और महाराणा प्रताप के घोड़े का नाम कई बार पूछ लिया जाता है, तो मैं यहाँ पे बता देता हूँ कि महाराणा प्रताप के घोड़े का जो नाम था वो दोस्तों चेतक था। महाराणा प्रताप के घोड़े का नाम आपको याद रखना होगा, चेतक था। अगर महाराणा प्रताप के हाथी का नाम अगर दोस्तों यहाँ पे पूछ लिया जाता है, तो अगर हाथी का नाम पूछा जाता है तो राम प्रसाद था। याद रखना, हाथी का नाम राम प्रसाद था दोस्तों, और घोड़े का नाम चेतक था और हाथी का नाम राम प्रसाद था। दोस्तों हल्दी घाटी के युद्ध से संबंधित जो फैक्ट हैं वो मैंने पूरे क्लियर कर दिए हैं, अब याद रखना आपका काम है। क्वेश्चन नंबर 25 जो है दोस्तों, सत्य शोधक समाज की स्थापना किसने की थी? तो सत्य शोधक समाज की जो स्थापना थी दोस्तों वो ज्योतिबा फुले ने की थी। और ज्योतिबा फुले ने 24 सितंबर 1873 को सत्य समाज की जो है वो स्थापना की थी दोस्तों। ये वीडियो आपके लिए बहुत इंपॉर्टेंट रहेगा। वीडियो को अधिक से अधिक लाइक करो दोस्तों, शेयर करो और नेक्स्ट वीडियो में आपके लिए बहुत इंपॉर्टेंट वीडियो लेकर आऊंगा। तब तक के लिए जय हिंद, राम।